Monohybrid cross, इसे Monohybrid Cross इसलिए कहते हैं क्योंकि हम इसमें सिंगल टाइम में केवल एक ही करेक्टर की स्टडी कर रहे हैं। अब Monohybrid Cross में जो पेरेंट्स होते हैं वो किसी भी करेक्टर के लिए प्योर होते हैं। जैसे यहाँ पे टॉलनेस के लिए दोनों ही पेरेंट्स जो हैं प्योर हैं। इसमें कैपिटल टी कैपिटल टी है और इसमें स्मॉल टी स्मॉल टी है। ये टॉल है और ये ड्वार्फ है। इनके ये गैमीट्स बनते हैं और इनके गैमीट्स, गैमीट के फ्यूजन से जो एफ वन प्रोजेनी आती है वो भी हमारे पास टॉल आती है, although it is a hybrid tall. Mendel ने इस मोनोहाइब्रिड पर बेस एक रूल दिया था कि जब भी हम प्योर पेरेंट को क्रॉस कराते हैं तो उसकी जो प्रोजेनी मिलती है वो भी हमको टॉल ही मिलेगी, क्योंकि टॉल जो करेक्टर है वो डोमिनेटिंग करेक्टर है।